मेरे पास कुछ आ, मेरी सब्सक्राइबर हैं इस तरीके के कमेंट्स को करती हैं कि उनको सिर्फ एक कंफर्मेशन चाहिए और वो कंफर्मेशन चाहिए कि उनका बच्चा पेट में बिल्कुल हेल्दी है, ये उनको कैसे पता चलेगा। ओवरऑल इस वीडियो के अंदर मैं एक कंफर्मेशन दे रही हूँ, बच्चा हेल्दी बिल्कुल स्वस्थ है, हेल्दी है माँ के पेट के अंदर। इसके लिए सिर्फ एक लक्षण है जानने का, वो लक्षण इस वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो उन महिलाओं के लिए मैंने स्पेशली बनाया है जिनकी प्रेगनेंसी का तीसरा महीना से ऊपर चल रहा है या तीसरा महीना चल रहा है। तीसरे महीने से ऊपर जिनकी भी प्रेगनेंसी चल रही हो वो बहुत आसानी से और कह सकते हैं कि चुटकियों में जान सकती हैं कि उनका बच्चा जो है उनके पेट के अंदर बिल्कुल स्वस्थ है, हेल्दी है, अच्छे से खा पी रहा है, मुस्कुरा रहा है, घूम रहा है, पेट के अंदर मूवमेंट दिखा, ये सारी एक्टिविटी वो अच्छे से कर रहा है और बिल्कुल हैप्पी सा है। तो वो कौन सी ऐसी लक्षण होती है, वो कौन सा ऐसा कंफर्मेशन होता है, एक माँ इस चीज़ को खुद कैसे नोटिस कर सकती है, यहाँ इस वीडियो में मैं ये जो बातें हैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बताऊंगी, मेरी सब्सक्राइबर ने क्या एक्सपीरियंस किया, इन सारी चीज़ों के ऊपर चर्चा की जाएगी। जो गांव की महिलाएं होती हैं, पहले के समय में अल्ट्रासाउंड नहीं होता था, इस समय में उस मेरे कहने का मतलब कि उस समय में पुराने ज़माने के समय में महिलाएं बहुत आसानी से कैसे जानती थी कि उनका बच्चा हेल्दी है, स्वस्थ है और बिना टेंशन के वो रहती थी। तो चलिए गाइज मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। तो यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं Healthy Pregnancy की, हेल्दी बच्चे की। तो प्रेगनेंसी के दौरान एक माँ को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों से गुजरना पड़ता है। एक तकलीफ़ तो लास्ट में होता है 36 वीक के बाद जब उनकी डिलीवरी कराई जाती है, लेकिन उसके पहले भी बहुत सारे तकलीफ़ें होती है, जैसे कि दर्द। दर्द का तो पूछिए नहीं, कमर के हिस्से में दर्द, नाभि के निचले हिस्से में दर्द, हाथों में दर्द होता है, पैरों में दर्द होता है, सर में दर्द होता है, नसें टाइट हो जाती है। ये सब कुछ नॉर्मल है प्रेग्नेंट महिला के लिए, ये सब कुछ सभी के साथ होता है। किसी को ज़्यादा दर्द होता है, किसी को कम दर्द होता है। लेकिन यहाँ हम एक बात करते हैं, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, तीन महीने से ऊपर हम आसानी से जान सकते हैं कि बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। वो होता है हलचल। हलचल एक ऐसा चीज़ है, अगर बच्चा हलचल कर रहा है तो एक महिला को, एक प्रेग्नेंट लेडी को बिल्कुल टेंशन फ्री होने की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चा हलचल कब करता है, जब वो पूरी तरीके से स्वस्थ होता है, उसकी डेवलपमेंट आसानी से हो रही है, बिल्कुल सही डायरेक्शन में सही चीज़ हो रही है, उसके शरीर के सारे बॉडी पार्ट बहुत अच्छे तरीके से विकसित हो रहे हैं। शरीर का जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो तीन महीने, एक से लेके तीन महीने में जो हड्डियों की ढांचा होती है, शरीर का स्ट्रक्चर होता है, वो सब कुछ बिल्कुल सही हो जाता है। जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं, एक बच्चा जो होता है वो तीन महीने पे ऐसा दिखता है माँ के पेट के अंदर। इस टाइम सब कुछ बना हुआ होता है लगभग सब।
इसके बाद बच्चे का शरीर जो होता है वो ग्रो करता है और जब भी बच्चे का शरीर ग्रो करता है, एक माँ को ज़रूरत होती है एक हेल्दी डाइट लेने की ज़रूरत होती है, जिससे बच्चे की ग्रोथ अच्छे तरीके से हो, वो अच्छे से खाना पीना खाए। आप जो चीज़ें भी खाती हैं बच्चे तक सब कुछ पहुँचता है, एमनियोटिक फ्लूइड के थ्रू पहुंचता है। तो आप अच्छी डाइट लीजिए, फिर बच्चा सब कुछ खाएगा ना तो वो हलचल बहुत अच्छे तरीके से करता है। तीसरे महीने में भी हलचल आ जाती है किसी किसी महिला की, अगर आपकी नहीं आई है तो 24 वीक यानी कि चौथे महीने में सभी महिलाओं की हलचल आ जाती है। तो आप हलचल को काउंट कीजिए। देखिए, अगर आप गूगल करने जाएंगी ना कि एक दिन में हलचल कितनी बार होनी चाहिए बच्चे की, तो गूगल पे आपको 8 से 10 बार हलचल दिखाएगा। लेकिन जैसा कि मैंने एक्सपीरियंस किया, मेरी सब्सक्राइबर ने एक्सपीरियंस किया, एक दिन के अंदर 2 या 3 बार ही हम हलचल को नोटिस कर पाते हैं। बच्चा मूवमेंट दिखाता है। उसके बाद क्या होता है, जब हम रात में सो जाते हैं, कई बार क्या होता है बच्चे रात में हलचल करते हैं तो क्या होता है हमें पता नहीं चलता है। अगर हम गहरी नींद में सो रहे हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि बच्चा हलचल कर रहा है, लेकिन अगर बच्चे उस समय भी हलचल करते हैं तो हलचल मात्र एक तरीका है जो ये कंफर्मेशन देता है कि बच्चा पूरी तरीके से स्वस्थ है। और ये जो हलचल है 1 से लेकर 9 महीना के बीच सभी महिलाओं को समझ में आता है और आप उस हलचल को नोटिस कीजिए और टेंशन फ्री रहिए। तो हुआ ना ये बात कि चुटकियों में आप जान सकती हैं कि आपका बच्चा जो है वो बिल्कुल स्वस्थ है, उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो जब तक हलचल कर रहा है सारी चीज़ें सही है। जाने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि अगर 2 दिन 48 घंटे तक अगर आपके बच्चे की एक भी हलचल नहीं आती है तब आप डॉक्टर से मिलिए, कहीं बच्चा बीमार तो नहीं है, क्योंकि बच्चे को भी माँ के पेट के अंदर सर्दी, खांसी, बुखार और भी बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। तो इस केस में डॉक्टर दवाइयाँ देंगे और आपका बच्चा बिल्कुल अगेन हेल्दी हो जाएगा और अगेन हलचल स्टार्ट कर देगा। Thanks for watching.